नमस्कार प्यारे दोस्तों, वह कौन सी विधी है जिससे हम अपने डर को ताकत में बदल सकते हैं? हम अपने डर को बदल कर अपनी सबसे बड़ी शक्ती में कैसे बदल सकते हैं? होई, तो आज का टॉपिक इसी विधी पर आधरित है. अगर आप भी उस शक्ती का अनुभव करना चाहते हैं, तो वीडियो को थोड़ा सा भी मिस मत करना. तो चलिए, वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों. हम ज्यादा तर समय नकारात्मक ही सोचने में लगे रहते हैं. अपने लक्षे को कैसे प्राप्त किया जाए, ये सोचने की जगह है. वह ये सोचता है कि अगर लक्षे पूरा नहीं हुआ, तो मैं क्या करूंगा? और इस प्रकार की नकारात्मक, विचार धारा के कारण जीवन परांत डर डर कर जीता रहता है. अगर पूरी बुद्धिमानी और सजग के साथ इस डर को समझा जाए, तो यही डर इनसान के पतन का कारण बनता है. ऐसा मनुष्य जो खुद पर शक करता है, खुद पर संदेह करता है. भलावह कैसे सफल हो सकता है, लेकिन बुद्धिमानी से अगर इस डर का उपियोग किया जाए, तो यही डर उसकी सबसे बड़ी ताकत बन सकता है. काश, केवल एक बार उसने खुद पर विश्वास किया होता, तो उसे मालूम होता है कि उसके डर में ही उसकी ताकत का रहस्य छुपा हुआ है. यह कहकर सन्यासी चुप हो गया, और चुप चाप अपने कदमों पर ध्यान लगाते हुए जंगली. घास पे से आगे बढ़ने लगा, संध्या का समय था, सन्यासी और एक लकड़हारा जंगल में से होकर गाव की तरफ निकल रहे थे. सन्यासी के यह शब्द लकड़हारे को कुछ समझ में नहीं आए, वह सोच रहा था कि डर में ताकत कैसे हो सकती है, डर तो आदमी को कमजोर बनाता है, अपने मन की उत्सुकता को जब वह काबू नहीं कर सका, तो उसने सन्यासी से पूछा, कि महात्मा, आप यह क्या कह रहे हैं कि डर में ताकत होती है, डर तो आदमी को कमजोर बनाता है, उसे तो अपना डर दूर करना चाहिए, इससे पहले अपनी बात पूरी कर पाता, उससे पहले ही उसे एक शेर की दहार सुनाई दी, शेर की गर्द, सुनकर लकड़हारे का रोम रोम कांप गया, उसके कान दाल सकती है, उसका दिल तो तेजी के साथ धड़क रहा था, लेकिन फिर भी वो अपनी सांसों पर काबू पाने का प्रयास कर रहा था, कुछ देर बाद जब खतरा टल गया, तब सन्यासी ने कहना शुरू किया, सन्यासी ने कहा, कि अभी जब तुम डरे हुए थे, तो तुम्हें शेर की दाहार सुनाई नहीं दी थी, तब तक तुम अपने विचारों में खोए हुए थे, लेकिन जैसे ही तुम्हें शेर की दाहार सुनाई दी, वैसे ही तुम्हारे सारे विचार गायब होकर हम वर्तमान में उपस्थित हो गए थे, यदि तुम्हें अभी श साधारन जीवन में तुम इतने तेज नहीं दोड़ पाओगे जितना की एक कुत्ते के सामने दोड़ पाओ। यह ताकत या कहे कि हमारे शरीर की क्षमता तभी देखने को मिलती है जब हमारा मन डर में होता है। किसी डरावनी परिस्थिती में हमारा मस्तिष्क और हमारा शरी अपने उच्चतम श्रेणी में काम करता है। जो काम तुम आम जिंदगी में नहीं कर पाते। वह तुम्हें डराकर कराया जा सकता है। जहां पर भी तुम्हें डर का एहसास होता है। वहीं पर तुम्हारी इंद्रियां पूर्ण रूप से सक्रिय हो जाती है। तुम्हार और तुम्हारे इंद्रिये फिर से आराम की स्थिती में चली जाती है। सन्यासी ने लकड़हारे से कहना जारी रखा कि परीक्षा से एक दिन पहले जो याद करने की तुम्हारी गति होती है, वह साधारण याद करने की क्षमता से कहीं तेज होती है। सिर्फ एक बार याद किया हुआ तुम्हें परीक्षा के समय याद रह जाता और तुम जानते हो कि यह सब परीक्षा के डर से ही होता है। इसलिए डर को दूर करने की जगह इंसान को यह सोचना चाहिए कि वह अपने डर को ताकत कैसे बना सकता है। जिस प्रकार सुख और दुख, प्रकाश और अंधेरा एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी प्रकार डर और ताकत भी एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। जिस प्रकार रोशनी के बिना अंधेरा पूर्ण नहीं होता, सुख के बिना दुख पूर्ण नहीं होता, उसी प्रकार डर के बिना ताकत का भी कोई महत्व नहीं है लकड़हरा सन्यासी के ग्यान से बहुत प्रभावित हुआ, उनके चरणों में नतमस्तक हो गया और उनसे पूछा कि महात्मा, अंधेरे को तो दिया, जला कर रोशनी से भरा जा सकता है, लेकिन अपने डर को ताकत में कैसे बदले, इसके लिए कोई उपाय बताएं इस पर सन्यासी ने कहा कि डर दो प्रकार के होते हैं, सबसे पहला मानसिक डर और दूसरा शारीरिक डर सन्यासी ने लकड़ारे को समझाते हुए कहना शुरू किया कि मान लो तुम्हें जंगल से होकर गुजरना है और अचानक तुम पाते हो कि तुम्हारे मन में शेर का खयाल आ गया अभी तक प्रत्यक्ष रूप में शेर तुम्हारे सामने नहीं आया है ना उसकी दाड़ सुनाई दिये मतलब दूर दूर तक कोई अंदेशा नहीं है कि जंगल में शेर मौजूद है लेकिन शेर का खयाल आने से तुम्हारे मन में एक डर पनप गया अब तुम्हारा उठने वाला एक एक कदम उसी डर से अभिभूत होगा हर समय तुम्हारे मन में यही खयाल चलेगा कि कहीं शेर ना जाए ये शेर वर्तमान में तुम्हारे सामने नहीं है ये तुम्हारी बहु विशयक की कलपना है इसी प्रकार जो मनुष्य अतीत और भविश्य की चिंताओं में डूबा रहता है वह मांसिक डर का शिकार होता चला जाता है इसी विडंबना के कारण वह अपने जीवन में जीतने भी निर्णय लेता है वह सारे मांसिक डर से ग्रसित होते हैं इसी लिए ज्यादा तर मनुष्य पूर्ण रूप से अपने निर्णय पर भरोसा नहीं कर पाते हैं और यही निर्णय या फिर फैसले जो आधे मन से लिए जाते हैं मनुष्य के कार्य को पूरा नहीं होने देते लेकिन यह भी सत्य है कि मांसिक डर के कारण ही इनसान अपनी तैयारी पूरी करता है अगर तुम्हारे मन में शेर का खयाल नहीं आएगा तो तम शेर से सुरक्षा के लिए कोई भी कदम नहीं उठाओगे लेकिन अगर तुम्हें शेर का खयाल आ गया तो तुम उससे सुरक्षा के लिए कोई ना कोई तरीका जरूर अपनाओ तो इसलिए मांसिक डर बेकार नहीं होता वह आपकी सुरक्षा को और ज्यादा मजबूत भी करता है लेकिन समस्या तब शुरू होती है जब आप चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते लेकिन उसके बावजूद आप मानसिक डर जहेल रहे होते हो उदाहरण के लिए कुछ मनुश्य हमेशा यह सोचते रहते हैं कि उन्हें कोई बीमारी ना हो जाए कहीं उनके साथ कोई दुरघटना घट जाए कहीं उनके साथ कोई धोखा न कर दे लेकिन इन सब घटनाओं पर उनका कोई जोर नहीं होता है यह उनके हाथ में नहीं होता है अगर दुरघटना होनी होगी तो होगी ही अगर बीमारी होनी होगी तो होगी ही अच्छा खान पान और अच्छी दिन चर्या का पालन करने के बाद भी अगर कोई मनुष्य बीमार हो जाता है तो यह उसके नियंतरण के परे की बात है अपनी तरफ से उसने पूरी कोशिश की और यही उसका करतव्य था उसमें कोई कुछ क्या कर सकता है जो घटनाएं इनसान की पहुँच के परे होती है वह उनसे भी परेशान होता रहता है उनसे भी उसका मन घबराता रहता है और यही मानसिक डर उसके पतन का कारण बनता है और यही मानसिक डर अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो मनुष्य समझदार और अनुभवी कहलाएगा, जो इनसान यह सोचता है कि कांटे सिर्फ दर्द देने के लिए ही बने हैं, वह यह भूल जाता है कि कांटे ही फूलों की रक्षा करते हैं। इसी प्रकार एक ज्यानी मनुष्य किसी भी चीज का उपयोग अपने सकारात्मक तरीके से कर सकता है, लेकिन एक अज्यानी मनुष्य है अपनी, अज्यानता वश उन चीजों को भी छोड़ देता है, जो उसके लिए उपयोगी होती है। विवेक शील मनुष्य फेंके गए पत्थरों का भी महल खड़ा कर लेता है लेकिन एक वैज्ञानिक मनुष्य उन पत्थरों को दूसरों पर फेंकता रहता है अगर किसी मनुष्य को अपने मानसिक डर को ताकत में बदलना है तो उसके कुछ नियम है, कुछ उपाए है सबसे पहला उपाए अपने विचारों का निरीक्षन अगर हम अपने जीवन में अपने विचारों का निरीक्षन करेंगे तो हम पाएंगे कि ज्यादा तर विचार हमारे कालपनिक होते हैं और इसी लिए जो डर उन विचारों के कारण पनपता है, वह भी कालपनिक होता है ज्यादा। सोचने वाले लोगों को जब सोचने के लिए कुछ नहीं मिलता तो वह निरर्थक बातों के बारे में सोचने लगते हैं और वह बेकार के विचार उसे तो परिशान करते ही हैं। उनको गहराई से सोचना शुरू करो। परिक्षा का डर, लक्षना पाने का डर, जूट बोलने का डर, सच के पता लग जाने का डर, अपनों को खो देने का डर, दुरगटना हो जाने का डर। लेकिन जैसे जैसे समय के साथ इन दरों का सामना किया जाता है। वैसे वैसे यह डर जीवन से दूर होते चले जाते हैं। अगर तुम इन से बचने का प्रयास करते हो, तो यह जीवन भर तुम्हें सताते रहेंगे। यह तब ही दूर हो सकते हैं जब तुम इनका सामना करो। कुछ लोगों को तो दूसरों के सामने खुल कर बात करने में भी डर लगता है। ऐसे लोगों को अंजान लोगों से बात करनी चाहिए, जितना ही वह लोगों से बात करेंगे, उतना ही उनके मन का डर दूर होता जाएगा। मानसिक डर को ताकत में बदलने का तीसरा उपाय है अपने डर को सुविकार करना बहुत से लोग-लोग अपने जीवन में अपने डर को सुविकार ही नहीं कर पाते अगर आपको किसी चीज से डर लगता है तो किसी से शर्माने किया जिजग की जरूरत नहीं है हर मनुष्य को, हर इंसान को किसी ना किसी चीज से डर लगता ही है और आप पाएंगे कि जैसे ही आप अपने डर को स्विकार करते हैं वैसे ही आपका डर खत्म होना शुरू हो जाता है और जितना ही आप अपने डर को छुपाने की कोशिश करेंगे आपका डर उतना ही मजबूत होता चला जाता है ये सारे तरीके तुम्हारे मानसिक डर को दूर कर सकते हैं लेकिन शारीरिक डर को दूर करने के लिए तुम्हें दूसरे तरीके अपनाने होंगे सबसे पहले ये समझो कि शारीरिक डर कौन सा होता है मान लो तुम किसी जंगल से गुजर रहे हैं और अचानक तुम्हारे सामने शेर आ जाता है। वही सारी रिक डर कहलाता है। ऐसे समय में शारी रिक डर को दूर करने के कुछ उपाय है, कुछ तरीके हैं, सबसे पहला उपाय तो यही है कि अपने उपर संयम रखें। जब किसी मनुष्य के साथ बिनसोची बात घटती है, तो सबसे पहले उसका संयम तूट जाता है, और संयम तूटने के साथ उसका मस्तिश्क काम करना बंद कर देता है, और इसी वजह से सोचने और समझने की प्रक्रिया भी रुख जाती है, क्योंकि हमारा शरीर उसी प्रकार कार्य करेगा, इस प्रकार हमारा मस्तिश्क उसे निर्देश देगा। अगर मस्तिश्क की सोचने समझने की शक्ति खत्म हो गई, तो हमारा शरीर भी शिथिल हो जाता है। तो इसी लिए अगर कठिन समय में मनुष्य अपने उपर संयम रखता है, तो उसका मस्तिश्क सही तरीके से काम करता है और वह सही निर्णय लेकर उस परिस्थिती से ततकाल बाहर आ सकता है। यहां पर दूसरा उपाय समझने का यह है कि जीवन में कुछ भी घटित हो सकता है। जीवन बड़ा चमतकारिक होता है। वह हमारी सोच के अनुरूप नहीं चलता, बलकि उसमें कुछ भी हो सकता है। और यही जीवन की खुबसूरती होती है। अगर आपको आज ही पता चल जाए कि आने वाले दस साल तक अब क्या कर पाएंगे, तो आपकी जीवन में से रुची खत्म हो जाएगी। लेकिन अगर जीवन एक रहस्यमई किताब की तरह बना रहेगा, तो आप अपने जीवन से कभी नहीं ठक। आपका जीवन आपको आ अन्यासी ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि इन तरीकों से तुम अपने मानसिक और शारिरिक डर को दूर कर सकते हो और आनंद से भरा हुआ जीवन जी सकते हो। तो दोस्तों कैसी लगी यह कहानी आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना और साथ ही अपन